Hello guys, welcome back to my channel. So guys, आज के वीडियो में मैं लेकर आई हूँ ग्लास स्किन रेमेडी, यानी कि आपकी जो स्किन है इतनी ज्यादा शाइन करेगी, मेरी तरह बिल्कुल ग्लास स्किन लगेगी, यानी ग्लास की तरह पारदर्शी स्किन हो जाएगी और आपकी जो स्किन है बहुत अच्छे से ग्लो करेगी जैसे मेरी स्किन कर रही है। तो यहाँ पर इस रेमेडी को बनाने के लिए हमें घर की ही चीजों का यूज करना है। मैंने लिया है यहाँ पर एक चम्मच बेसन, तो छोटा चम्मच बेसन का लिया है, साथ में ऐड करा है यहाँ पर मैंने कोकोनट ऑयल और ऐड करूंगी इसमें विटामिन ई ऑयल, यानी विटामिन ई का एक कैप्सूल मैंने ले लिया, उसे आधा करके मैंने यूज किया है क्योंकि ये 400 mg होता है तो आधा ही यूज करेंगे हम इसमें। अब इन तीनों ही चीजों को मैं बहुत अच्छे तरीके से मिक्स कर लूंगी, एक अच्छा सा हम पेस्ट बना लेंगे, ठीक है। बस इस पेस्ट को हमें बनाने के बाद अपने फेस पर अप्लाई करना है और यहाँ पर आप देख सकते हैं इसकी जो कंसिस्टेंसी है वो कैसी होनी चाहिए। बस ये बनकर हमारा पेस्ट रेडी हो चुका है। अब यहाँ पर मैं इसे अप्लाई करूंगी अपने फेस पर। पहले मैं इसे अच्छे तरीके से मिक्स कर लेती हूँ। मिक्स करने के बाद जैसे ही हम इसे अपने स्किन पर अप्लाई करेंगे, इससे हमें अपनी स्किन की मसाज करनी है, क्योंकि ये एज अ पैक हमें अप्लाई नहीं करना है अभी, इसे हमें मसाज करते जाना है। मसाज करने से क्या होगा, ये हमारी स्किन में जो भी डेड स्किन होगी उसे रिमूव करेगा, साथ के साथ हमारी स्किन को ग्लोइंग बनाएगा और हमारी स्किन में जो भी दाग धब्बे होंगे उनको रिमूव करेगा, क्योंकि इसमें बेसन है, कोकोनट ऑयल है और विटामिन ई ऑयल है। बेसन में मौजूद एक्सफोलिएटिंग एजेंट स्किन की डेड स्किन को निकालने में हेल्प करता है। साथ ही बेसन एक तरह का प्राकृतिक ब्लीच भी है, इसको लगाने से स्किन का रंग जो है वो निखर जाता है। साथ ही बेसन स्किन से जो एक्स्ट्रा ऑयल होता है उसे भी हटाकर स्किन को साफ कर देता है। और साथ के साथ इसमें जो कोकोनट ऑयल है उसमें एंटी एजिंग गुण भी होते हैं जो आपकी स्किन को बेहतर बनाते हैं और एजिंग का साइंस को कम करते हैं। साथ के साथ विटामिन ई ऑयल आपकी स्किन को यंग बना के रखते हैं और जो भी स्किन में दाग धब्बे होते हैं उनको दूर करते हैं। तो जैसे कि आप देख सकते हैं कि मैंने यहाँ पर बहुत अच्छे तरीके से अपनी स्किन की मसाज की है इस रेमेडी से, इस पैक से, और इस पैक को आप भी जरूर ट्राई कीजिएगा, डेफिनेटली आपको ग्लास स्किन जरूर मिलेगी। आप भी इस रेमेडी को ट्राई करके मुझे कमेंट करके जरूर बताइएगा कि आपको ये रेमेडी कैसी लगी है। तो आप तो चलिए मसाज कंप्लीट हो चुकी है। अब मैं यहाँ पर आपको दिखाती हूँ अपना फेस क्लीन करके। तो आप देख सकते हैं कि यहाँ पर मेरी जो स्किन है वो कितनी ग्लास स्किन लग रही है, कितनी स्किन चमक रही है, अच्छा खासा ग्लो आया है स्किन में। ये जो रेमेडी है आप चाहें तो इस रेमेडी को डेली यूज कर सकते हैं अपनी स्किन पर, किसी भी तरीके का कोई नुकसान नहीं है, सारी ही चीजें बहुत ही नेचुरल हैं, स्किन के लिए फायदेमंद हैं। इसी तरह की और भी रेमेडीज के लिए मेरे चैनल को आप चेकआउट कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, पास में जो बेल आइकन है उसको जरूर प्रेस कीजिएगा ताकि आपको मेरी वीडियोस के सारे नोटिफिकेशन आसानी से मिल जाएं। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं कि कितनी अच्छी ग्लास स्किन मिली है पहली बार ही यूज करने में। आप इतना आसान है अपनी स्किन को ग्लास स्किन बनाना, एकदम ग्लोइंग बनाना, चमकदार बनाना, जिससे कि 10 लोग आपसे पूछें कि ओ my God आपकी स्किन कितनी ग्लो कर रही है। I hope कि आपको ये रेमेडी जरूर पसंद आई होगी। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पर। Till then bye bye, take care, thanks for watching.